नवश्कार स्टेज न्यूज एटी में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आरती सिर्वे आईए अब बढ़ते हैं खबरों की ओर नर्सिंगपुर के बर्मान चौकी के अंतरगत मिडली टोरिया में बीती राज साड़े 6 साल की मासूम बच्ची को अग्यात वक्ती घर सी राज साड़े 11 बज़े लेकर लगबग सोते हुए अवस्था में ले गया और जब परिजनों ने देखा तो बच्ची घर से गायब थ बच्ची का संदग द अवस्था में शव मिला मौके पर पहुंची पुलिस ने अधिक शक डॉक्टर गुरू करिंट सिंग एडिशनल स्पी राजिश तिवारी और एफ एसल टीम मौचूद जाच के बाद बच्ची का अगला दवाकर और बच्ची के साथ दुशकर्म की श गुमों गई है घरवालों ने रिपोर्ट की ये रात में और सुबह से इसमें टीम पुलिस की जो अलग अलग टीम है वो इसमें ढूनने में लग गई और आज दुपहर को तरीब दो बजे जो है बच्ची की जो लाश है वो मिली है यहीं तोरिया में तर किया संदे जा रहा है संदे प्रतम दिश्टिया ये जा रहा है कि उसका गलाखोड के मेत्यू उसकी होई यहां की गई है और साथ में उसके साथ बरात्वार भी किया तेold OSS priest मॉटम की बस्कूर मामले है लेमें काफि अाकरोस है अभी तक जो है अपराजी फरार है आई यहां जानते है नारान माव्या जो हमारे साथ हैं से हम पूछते हैं क्या है यहां पर जो है जिले में इस तरी घटाये गट रही हैं मासूम बच्चों के सांदाहकार अज्चा जो हम देखके आए हैं कि ए बहुत बड़ा निंदनी कारी है और बहुत निंदनी घटना हुई है और इसका मुख्य कारण सिर्फ हमको लग रहा है कि नसा सराप पाउडर गांजा आज का जो इवा है बच्चे हैं सब पूरे इसकी चपिट में आते जा रहे हैं और इसका मुख्य कारण है इस टाई के बलातकार होना और आपरादिक जितने भी आपरादिक कारी चल रहे हैं सिर्फ मुख्य जड़ है इसकी नसा नसा खोरी बंद हो जाए सराप पर लगांग लग जाए इवाओं में कोई नई जागरती और जो समासीव संसा हैं वो आगे आके इसके इसका ब्रूत करें और बच्चों में अलग एक नई उर्जा पेदा काना समझा है जो पहले चलता था बुझरकों का सम्वान मान सम्वान लोग भूलती जा रहे हैं और इस वजह से यहां पर जो है नारान मोवे जीने मताया कि इसकी मुख वज़े जो है नसा है सराव पोरी है गान्या है इसमेक है जो की नच्च को दिले में चरम पे है और इसी वज़े से इसी वज़े से जो है बलाका जैसी घटना है मौसुम मच्चों हो रही है अब हैं इंदुस्तानी नच्च करता है